हर कोई चाहता है कि उनकी बेटी को सबसे बेस्ट दूल्हा मिले, लेकिन ऐसा किस्मत वालों को ही नसीब होता है, है ना? आपको ज़रूर मिलेगा। कैसे मिलेगा वो बताने का काम मेरा है, आप बस शो देखते जाइए। आज आपको बताऊंगी कैसे लाखों करोड़ों में बेस्ट दूल्हा आपको मिलेगा। वो कौन से उपाय हैं, कौन से तरीके हैं जिन्हें करने से बेस्ट दूल्हा मिलता है। आज आपको बताऊंगी क्या आपकी शादी चलेगी या नहीं, और चलेगी तो कितनी चलेगी, और नहीं चलेगी तो क्या दिक्कत आएगी। और आज होने वाले दूल्हे की शॉपिंग भी करेंगे और होने वाली दुल्हन को बेस्ट दुल्हन बनाने वाला मेकअप भी सिखाया जाएगा। चलिए बात करते हैं पहले महा उपाय की। क्या ऐसा होता है कि आपके घर में, आपके आसपास में कोई छोटा बच्चा है जिसको नज़र लग जाती है? बच्चों का ऑरा वीक होता है। ऐसे में हाथ में चुटकी भर रक्षा लेकर थर्सडे के दिन आपको ओम चैतन्य गोरखनाथ नमः मंत्र का 108 बार चैंट करना चाहिए। फिर इस छोटी सी पुड़िया में आपको डालकर काले रेशमी धागे से बच्चे के गले में बांध देना चाहिए। इससे बुरी नज़र नहीं लगती। जब आप पहली बार अपनी बेटी के लिए किसी लड़के को देखने जाते हैं तो पहली बारी में उसकी असलियत को पहचान लेना थोड़ा मुश्किल है। आपके धोखा खाने के चांसेस होते ही हैं। लेकिन आज मैं आपको वो तरीका बताने जा रही हूँ जिससे आप अपनी बेटी के लिए बेस्ट दूल्हा चुन सकते हैं। देखिए, जब लड़का देखें तो उसके हाथ ज़रूर देखें। लंबी और पतली उंगलियों वाला लड़का काफ़ी क्रिएटिव और सरल होता है। ऐसी उंगलियों वाले लड़के का हर रिश्ता जो है वो अप्रोप्रिएट होता है, यानी ये आपकी बेटी के लिए परफेक्ट रहेगा। अगर किसी लड़के की उंगलियां मोटी-मोटी हैं और छोटी हैं तो ऐसा लड़का मस्त मौला होता है। ये लोग काम की तरफ काफ़ी सीरियस नहीं होते हैं, इसीलिए इनकी बेटी की शादी करने से पहले, अपनी बेटी की शादी इनसे करने से पहले सोचिएगा। अगर मोटी और भरी हुई उंगलियां हैं तो ऐसे लड़के काम और रिश्तों को लेकर काफ़ी गंभीर होते हैं। इनका स्वभाव खर्चीला होता है, इसीलिए अगर आपकी बेटी खर्चे पर कंट्रोल करवा पाए तो लड़का अच्छा रहेगा। अगर उंगलियां तो छोटी हैं लेकिन पतली पतली हैं तो ऐसे लड़के कंजूस और थोड़े गुस्सैल भी होते हैं। तो अगर ऐसे लड़के से आपकी बेटी की शादी पक्की हो रही है तो ध्यान देने की ज़रूरत है। लड़के बुरे नहीं हैं लेकिन दिक्कत हो सकती है। अगर मीडियम लंबाई वाली पतली उंगलियां हैं, बहुत छोटी नहीं है लेकिन मीडियम लंबाई है, पतली उंगलियां हैं, तो लड़का काफ़ी आकर्षक व्यक्तित्व वाला होगा। जी हाँ, यानी कि आप इन्हें देखते ही पसंद कर लेंगे। बिल्कुल ठीक। ऐसे लड़के काफ़ी रोमांटिक भी होते हैं। आपकी बेटी ऐसे लड़के के साथ सुखी रहेगी।
ये तो मैंने बता दिया कि विवाद होगा, लेकिन अगर शादी का विवाद है तो वो दूर कैसे होगा, अब ये भी जान लीजिए। बीमारी बताई है तो इलाज भी मुझी को बताना होगा ना, नोट कीजिए। हस्बैंड जो है वो केसर मिले दूध का सेवन करें, काम पर जाते समय टंग पर केसर लगाएं और पत्नी अपने हाथों में सोने की चूड़ियां पहने। इससे मैरिड लाइफ में सुख और शांति बनी रहती है, जुपिटर स्ट्रांग हो जाता है। और हस्बैंड रोज झगड़ा करता हो तो किसी महीने के पहले सोमवार को अशोक वृक्ष के पास जाकर धूप दीप से पूजा करके सात पत्ते तोड़ कर ले आएं, उन्हें घर के पूजा स्थल में रखें, उनकी पूजा करें। अगले सोमवार को भी यही करें। और सूखे पत्तों को किसी मंदिर में या फिर आप जैसे मंदिर के बाहर जो पेड़ होते हैं वहाँ पर रख दीजिए, वो अपने आप खाद बन जाएंगे। इसको करने से पति पत्नी, मतलब इस उपाय को करने से पति पत्नी में विवादों की कमी आने लगेगी, प्यार बढ़ने लगेगा। एक काम और कर सकते हैं, कनेर के फूल को पानी में पीसकर पति के माथे पर तिलक करने से पति पत्नी में प्रेम बढ़ता है। बात करते हैं आज के दूसरे महा उपाय की। क्या आपकी दुकान, आपके कारोबार में घाटा हो रहा है? ऐसे में आप वट वृक्ष, ये पेड़ जो वट वृक्ष है उसकी एक छोटी सी स्टेम को, उसकी एक छोटी सी लता को, बेल को बेसिकली आप सैटरडे के दिन जाकर जड़ के पास एक पान का पत्ता रखें, सुपारी रखें, पैसे रखें और फिर उसको ले आएं। संडे सुबह जाकर उसकी एक जटा तोड़ लाइए, पीछे मुड़कर नहीं देखिएगा। ये आप लेकर आ गए, उस जटा को घर में लाकर गूगल से धुनी दें, मतलब घर में एंटर करते ही आपको गूगल से धुनी देनी है, ठीक है। और फिर इसके बाद 101 बार जो मंत्र बताने जा रहे हैं इसका जाप करें। ओम नमो चंड अलसुर स्वाहा। मेरी क्लास में आपका स्वागत है। देखिए यहाँ क्या लिखा है, शादी चलेगी या नहीं। हर बेटी के माँ बाप को यही चिंता होती है, आपको भी होगी। इस समस्या का हल आपकी हथेली की रेखाओं में ही छिपा हुआ है। आइए जानते हैं शादी चलेगी, विवाद होगा, ये रेखाओं से कैसे पता चलेगा, खुद देखिए। अगर किसी इंसान की हथेली में शादी रेखा लंबी और सूर्य पर्वत तक जाने वाली है, ये यहाँ पर होती है, ये जो ये जो एरिया है ना लिटिल फिंगर वाला, ये ये सूर्य, ये होती है शादी की रेखा, हॉरिजॉन्टल लाइन। अगर ये सूर्य पर्वत यानी कि आपकी रिंग फिंगर तक चली जाए तो ये संपन्न और समृद्ध जीवन साथी का प्रतीक होता है। ये आपकी शादी की रेखा है और यहाँ से कोई लाइन जा रही है जो इसको काट दे, कोई भी लाइन इसको काट दे, इस तरीके से काट दे, तो व्यक्ति का वैवाहिक जीवन परेशानियों से भरा हुआ होता है।
अब एक और पॉसिबिलिटी देखिए, अगर शादी रेखा के अंत में ऐसे फोक बन जाए, जैसे सांप का वो निकलता है ना फन, ऐसे बन जाए, तो फिर दो शाखाएं हों तो ये पति पत्नी के बीच मतभेद पैदा करती हैं। ये जैसे एक शादी चल रही थी और ये दो अलग अलग हिस्से हो गए, इस तरीके से हो जाते हैं। पति पत्नी के बीच किसी ना किसी बात पर झगड़ा होता ही रहता है। कई बार क्या होता है ऐसी सिचुएशन में, आपको ये भी दिखाती हूँ, जैसे सपोज कोई ऐसी रेखा आ रही है और वो काट रही है, पर यहाँ पर एक स्क्वायर बन जाए शादी की रेखा पे, चाहे कोई काट रहा हो या नहीं काट रहा हो, अगर शादी की रेखा पे स्क्वायर बन जाए, जो कि बन जाता है छोटा बड़ा किसी भी साइज का, तो इसका मतलब शादी में दिक्कतें आएंगी, लेकिन प्रोटेक्शन हो जाएगा, ये शादी टूटेगी नहीं। लड़की के साथ साथ लड़के के माता पिता को भी चिंता होती है कि उनके बेटे की शादी जल्द से जल्द हो जाए। अब मैं आपको बताने वाली हूँ वो उपाय जिससे आपका बेटा जल्द चढ़ जाएगा घोड़ी। अगर आपकी शादी की बात पक्की नहीं हो रही है तो हर बुधवार को गाय को हरा चारा डालें। जब तक शादी ना हो जाए तब तक हर सोमवार सवा किलो कोई भी पीली दाल और सवा लीटर कच्चा दूध दान करते रहें। बिना बाधा आपकी शादी जल्दी हो जाएगी। अगर आप किसी दूसरे की शादी में मेहंदी फंक्शन में जा रहे हैं तो जिस लड़की की शादी है उसके हाथ से थोड़ी सी मेहंदी लगवा लें, इससे आपकी शादी भी जल्द हो जाएगी। अगर आपके बेटे की शादी की बात चल रही है तो ध्यान दें कि जिस बिस्तर पर वो सोता है उसके नीचे कोई कबाड़ या लोहे का सामान ना हो, बात पक्की होते ही टूट जाएगी। रिश्ते के लिए लड़के और लड़की को मिलाएं तो उन्हें दक्षिण दिशा का सामना, मतलब उनको साउथ डायरेक्शन के सामने करते हुए बैठना चाहिए। थर्सडे को केले के पेड़ की पूजा करनी चाहिए और केले को नहीं खाना चाहिए। ऐसा करते रहिए, कुछ ही हफ्तों में आपका रिश्ता हो जाएगा। जब भी लड़की को कोई लड़के वाले देखने आए तो उसे लाल रंग की ड्रेस पहननी चाहिए। रेड कलर से पॉजिटिव एनर्जी आती है। जल्दी शादी करवाना चाहते हैं तो हर गुरुवार को एक गाय को गेहूं के आटे से बनी दो रोटी गुड़ के साथ दें, बात पक्की हो जाएगी। रुद्राक्ष की माला से हर रोज 108 बार ओम नमः शिवाय का जाप भी शादी के रास्ते पे आने वाले ऑब्स्टिकल्स को हटाने में हेल्प करता है। एक बात और, नहाने के पानी में एक चुटकी हल्दी मिलाकर नहाएं। जैसे कहते हैं ना इसके हाथ पीले होने हैं, तो हाथ पीले मतलब जुपिटर का स्ट्रांग होना, तो अपने नहाने वाले पानी में इतना सा पीला हल्दी मिला दीजिए, इससे आपकी शादी की बात जल्दी ही बन जाएगी।
आइए बात करते हैं आज के तीसरे महा उपाय की। क्या आपकी लड़की की शादी में देरी हो रही है? किसी भी थर्सडे के दिन आपको सुबह नहा धोकर बेसन के लड्डू खुद बनाने हैं। उनकी गिनती 109 होनी चाहिए। पीले रंग की टोकरी में पीले रंग का कपड़ा बिछाकर उन लड्डुओं को उसमें रख दें और अपनी श्रद्धा अनुसार कुछ दक्षिणा भी रख दें। पास के किसी शिव मंदिर में जाकर शादी के लिए प्रार्थना कर कर घर आ जाएं, लेकिन आपको लड्डू वापस नहीं लाना है। अगर आपके बेटे की शादी तय हो गई है और आप शॉपिंग नहीं कर पा रही हैं, कंफ्यूज हैं, तो चलिए मेरे साथ आपको दूल्हे की बेस्ट शॉपिंग करा देती हूँ। दूल्हे की शेरवानी से लेकर उसका सेहरा, मुकुट, पगड़ी और वो सब कुछ जो आप चाहते हैं।
आज हम बात करते हैं ग्रूम की और ग्रूम अपने स्पेशल डे पे क्या क्या पहन सकता है और ना सिर्फ शादी पे बल्कि बहुत सारे ऐसे फंक्शंस होते हैं जहां वो खास लगते हैं, स्पेशल लग सकते हैं। यहाँ पर मेरे साथ खुद मौजूद हैं the very famous fashion designer Lalit Dalmia. Lalit, welcome to India News.
Thank you so much.
अब बताइए कि क्या आप सजेशंस देने वाले हैं, कौन से ऐसा ट्रेंड है जो अभी सबसे ज़्यादा पसंद किया जा रहा है?
आप ये देख रहे हैं, this is again a very trendy outfit. इसके अंदर हम लोगों ने कुर्ते को बहुत डिफरेंट तरीके से मोल्ड किया है। नीचे की तरफ जैसे हम विमेंस में पैम्पलम करते हैं, बट इस बार हमने मेंस में लॉन्ग पैम्पलम की कोशिश की है कि थोड़े थोड़े स्ट्रिंग, थोड़े थोड़े फ्रिंजेस, चीज़ों को थोड़ा यूनिक और डिफरेंट बना रहे हैं। तो this is one of the very popular and trendy.
और ये बहुत बहुत यूनिक कॉन्सेप्ट भी मुझे लग रहा है, खासतौर पे इस तरह के जो फ्रिंजेस आ रहे हैं ये भी बहुत यूनिक है, कहीं और देखने को नहीं मिलने वाला है ये कलेक्शन।
डेफिनेटली ट्राई किया है कुछ अलग करने का।
शेरवानी में भी क्या कुछ खास है इस बार, क्योंकि मैं एक बहुत सुंदर बहुत प्यारा सा पीस देख रही हूँ।
डेफिनेटली वही राजाशाही चीज़ें बनाई हैं, आप देख रहे हैं थोड़े थोड़े पर्ल्स का यूज़ है, बहुत जड़ाऊ रेशम एम्ब्रॉयडरी, थोड़ी जरदोजी, काम को सटल टोन डाउन रखा है ताकि ज़्यादा ब्लिंगी ना रहे, ब्राइड के लहंगे के साथ कोऑर्डिनेट रहे। चीज़ें उस तरह से काफ़ी रिच, क्लासी और यूनिक बनाई है। ये देख रहे हैं आप blue colour, this is one of the very beautiful Jodhpuri. Jodhpuri को हमने थोड़ा वेस्टर्न सिलुएट के साथ मर्ज किया है। जोधपुरी के साथ जनरल हम लोग अंदर हम लोगों ने एक जैकेट प्लेस किया है, अटैच किया है, स्टाइलिंग दी है विद प्लीटिंग, क्विल्टिंग, थोड़ा सा क्रिस क्रॉस और थोड़ा फ्यूजन करके इसको फिर से वापस यूनिक बनाया। थोड़ी थोड़ी हैमिंग और थोड़ी थोड़ी पाइपिंस देख रहे हैं आप, this pipings the very interesting elements. तो थोड़ा यंग फील देने के लिए गारमेंट को टोन डाउन रखा है, स्टाइलिश भी रखा है और फ्यूचरिस्टिक भी रखा है। ये one of the very premium collection का एक आउटफिट है जिसको मैंने कुछ इस तरह से सोचा था कि जैसे मुगल्स, मुगल्स अकबर, मुगल लोगों ने बहुत राज किया है हिंदुस्तान के ऊपर, तो ये मुगलों की देन है। काइंड ऑफ ये जो कट देख रहे हैं, this is a very Mughlai kind of cut.
मुगल, जब ये शेरवानी में बना रहा था तो मैं एक ग्रूम को एक मुगल, मुगल राजा के तौर पे इमेजिन कर रहा था, तो उसी तरह का आउटफिट एक हमने इसमें स्टार्ट कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी कॉन्सेप्ट करने की कोशिश की है। This is detachable, ऊपर डिटैचेबल ड्रेप डालने की कोशिश की है। इसको इसके साथ भी पहना जा सकता है और ब्यूटीफुली जब आप इसको रिमूव करके पहनेंगे तो इसको रिमूव करके भी पहना जा सकता है। ज़्यादा एलेबरेट और ज़्यादा स्टाइल स्टेटमेंट लुक जो कैरी करना चाहेगा वो इसको इसके साथ पहन लेगा, अदरवाइज इसको डिटैच करके पहन लेगा। ये भी बहुत यूनिक है। This is again a very red carpet type of look, जिसके अंदर हम देखते हैं कि डबल टेक्सेडोज, टक्स आप लोग नॉर्मल देखते हैं, बट हम लोगों ने डबल टेक्सेडोज जैकेट्स को इनर की जगह हमने अपर प्लेस किया है। जैसे कि आप देख रहे हो, this is again a layering, एक दो तीन लेयर्ड गारमेंट। जितने अच्छे स्मार्टली लेयर्स को प्ले किए करेंगे उतना ग्रूम स्टाइल स्टेटमेंट लगेगा। स्पेशली ये कॉकटेल के लिए बहुत अच्छा है, स्मार्ट when या अंदर हम शर्ट्स दे सकते हैं, वाइट बो के साथ पहना जा सकता है, कुछ क्रेवेट्स के साथ पहन सकते हैं। हम लोगों ने थोड़ा फेमिनिन टच डाला है इसके अंदर। Feminine it it doesn't mean कि ये काइंड ऑफ पूरा फेमिनिन कॉन्सेप्ट पे है, बट थोड़ा सा टच, ये थ्री डी एम्ब्रॉयडरीज आप देख रहे हो तो this is the very good three D embroideries, futuristic, थोड़ा इनोवेटिव और थोड़ा अलग, जो बहुत ब्लंट गाइज है, फैशन ओरिएंटेड गाइज है, जो बहुत स्टाइलिश पहनना चाहते हैं, जो नॉर्मल एम्ब्रॉयडरी को लाइक नहीं करते या दबका जरदोजी या ज़्यादा काम लाइक नहीं करते, थोड़ा पैटर्न अलग चाहते हैं, तो उनके लिए this is one of the very perfect outfit. Colour को ले लो ब्लू, इसमें डीप कलर्स में हम कोई भी डीप कलर को डेवलप किया जा सकता है, वाइन भी कर सकते हैं, देन मरून भी कर सकते हैं, देन दिस ब्लू तो ऑफकोर्स बहुत अच्छा है, बॉटल ग्रीन भी कर सकते हैं। तो सारे डीप कलर्स प्लस अगेन इसको बिना दुपट्टे भी कैरी किया जा सकता है। है ये ग्रूम के लिए ही, बट ऐसा नहीं है कि ग्रूम ही से पहन सकता है, डेफिनेटली ग्रूम के ब्रदर्स पहन सकते हैं, ग्रूम्स के ब्रदर इन लॉ पहन सकते हैं, फैमिली डेफिनेटली या बहुत क्लोजर फ्रेंड्स इसको पहन सकते हैं। ये वेडिंग डे वाले दिन भी वो पहन सकते हैं। अगर ग्रूम को पहनना है तो he can wear on his सगन, अगेन बहुत पॉपुलर फंक्शन है, या फिर रिसेप्शन पे, बिकॉज शॉर्ट एलिमेंट है, थोड़ा थोड़ा हाईलाइटर हमने एम्ब्रॉयडरीज में दिया है, एम्ब्रॉयडरीज को बहुत टोन डाउन रखा है, जैसे कि लड़के पसंद करते हैं, बहुत चमकदार चीज़ों को उनको पसंद नहीं आता, जो थोड़ा सटल पसंद करते हैं, तो इस चीज़ को हर तरीके से सटल, प्लस ये नया कॉन्सेप्ट, नया V shape curve and straight line अंदर हम फिर इसके अंदर फिर अगर किसी को ज़्यादा ट्रेंडी पहन सकता है तो he can wear T shirts, otherwise otherwise shirts again with a bow, otherwise with cravat और नॉर्मल टी शर्ट्स के साथ भी पहना जा सकता है। तो ये this is for everyone.
अब बात करते हैं आज के चौथे महा उपाय की। क्या आपको हर काम में लॉस हो जाता है? ऐसे में मंडे को सुबह नई अंगूठी को गंगा जल में धोकर गाय के दूध में डुबा दें। उसमें थोड़ी सी शक्कर, तुलसी के पत्ते और कोई भी सफ़ेद फूल डाल दें। इसके बाद नहाकर ध्यान करके अंगूठी को पहन लें। ऐसा करने से आपका घाटा फायदे में बदल जाएगा।
अगर आपको बेस्ट लड़का चाहिए तो आपको भी तो बेस्ट दुल्हन बनना होगा, क्यों, ठीक कहा ना? तो अभी नवरात्र से अच्छे दिन शुरू हो रहे हैं, फिर शादी का सीजन भी शुरू हो जाएगा। आपको शादियों के सीजन में कैसे तैयार होना है आइए जानते हैं। कैसे बेस्ट दुल्हन का मेकअप लेना है, अच्छे से सुनिए, समझिए और फिर ट्राई कीजिए।
वेडिंग सीज़न है और मेकअप जो ब्राइड्स कराने वाली हैं, खूबसूरत लगने वाली हैं, बात करते हैं उनकी। आजकल बहुत ही कलरफुल मेकअप चल रहा है और बड़े सारे कलर्स हैं और बड़े जो चटक कलर्स हैं वो चल रहे हैं। फुशिया भी चल रहा है, पिंक भी चल रहा है, लेकिन रेड के साथ ऑरेंज भी चल रहा है। तो ऐसे में मेकअप जो है बहुत ही सुंदर, खूबसूरत और फिर से दोबारा से जेल के साथ साथ इसमें ग्लिटर चलने लग गए हैं, तो ग्लिटर्स भी लग रहे हैं। हेयर स्टाइल बहुत बड़े बड़े अच्छे अच्छे हेयर स्टाइल और बहुत सारी एसेसरीज हेयर स्टाइल में फैशन में है। और मेकअप की अगर बात करें तो वाटरप्रूफ मेकअप तो कभी आउट ऑफ फैशन हो ही नहीं सकता, क्योंकि हमारे यहाँ इंडियन ब्राइड्स की बात करें तो शाम को मेकअप करा के जाएंगी, रात को अग्नि के सामने फेरे लेने हैं तो वहाँ भी रुकना है, तो वाटरप्रूफ मेकअप चाहिए और लॉन्ग लास्टिंग भी चाहिए। ब्राइड्स के लिए बड़ा मुश्किल है कि इन बिटवीन जाके कोई ऐसी लिपस्टिक लगाएं कि फिर दोबारा से लिपस्टिक लगानी पड़ जाए। तो आजकल लिपस्टिक जो है ट्वेंटी फोर आवर्स टिकने वाली आ गई हैं और ब्लशर भी टिकने वाला आ गया है। मेकअप में अगर मस्कारा करें, आईलाइनर की बात करें तो सब टिकने वाला है। तो ट्वेंटी फोर आवर्स तक मेकअप कहीं नहीं जाता। अगले दिन चाहें तो सिर्फ हल्का सा वॉश कर लें फेस को and they can have little makeup also. और स्टाइल की बात करें तो आजकल बड़े स्टाइलिश लहंगे आ गए हैं, तो उन लहंगों के साथ मेकअप भी स्टाइलिश हो जाता है। हम लोग दो, तीन, चार, पाँच कलर्स तक आंखों पे लगा देते हैं। हाँ, बिंदियाँ बहुत फैशन में नहीं हैं। ऑल्दो हम लोग हमेशा सोचते थे कि अगर बिंदियाँ नहीं होंगी तो ब्राइड अलग कैसे लगेगी, लगेगा कि ब्राइड भी वैसी है जैसे बाकी लोग, क्योंकि बाकी जो न्यूली वेड होते हैं वो भी बहुत सारे गहने और बहुत सारे पहने होते हैं, मेकअप भी बिल्कुल वैसा होता है, वैसे ही लहंगे पहने होते हैं। लेकिन हाँ, बिंदी के साथ माथा पट्टी या साइड में झूमर लगा होता है तो उनसे भी ब्राइड्स का फ़र्क पता चल जाता है। और मेकअप में ब्राइड की जो लज्जा है उससे देखने में पता चलता है कि ये ब्राइड है। एंड खूब सारे एसेसरीज के साथ जब ब्राइड तैयार होती है, she looks really really beautiful.
चलिए, वक्त हो गया है एस्ट्रो स्पेशल का। ये वो जानकारी है जो मुझसे सीधा आप तक पहुंचती है। देखिए, शादी के दौरान लड़की अपनी जैसे एक ट्रेन की पटरी अपना ट्रैक चेंज करती है, उस पैटर्न पर लड़की की लाइफ चलती है। तो ऐसे में दो काम करने बड़े ज़रूरी हैं। अगर आपकी बेटी से आपकी ज़िंदगी का भाग्य शुरू हुआ था, बहुत बच्चे घर में ऐसे होते हैं, खासतौर पे बिटिया ऐसी होती हैं कि जब वो घर में आती हैं तो उसके बाद फादर्स का काम अच्छा चलना शुरू हो जाता है।
ऐसे में जब ऐसे बच्चियों की शादी होती है तो काम में थोड़ी सी स्टेबिलिटी खत्म हो जाती है। आप अपनी बेटी का कमरा, कुछ कपड़े जूते इंटैक्ट रखें और जो बेटी जौ फेंके, जब जाते हैं विदाई के समय जौ फेंकते हैं, उसे झोली में इकट्ठा कर कर रख लें। और जो आसपास के रिश्तेदार हैं उन्हें भी झोली में जौ अगर आके गिर जाए इकट्ठा कर लेना चाहिए। ये उनके लिए भी गुड लक का साइन है। इस चीज़ को हमेशा याद रखें। फेसबुक पर पूजा वर्मा ने हमारे साथ अपनी समस्या शेयर की है। पूजा वर्मा के घर में फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स चल रही हैं। उनकी मदर की नौकरी जाने को लेकर वो चिंतित हैं। अगर आप भी नौकरी जाने को लेकर चिंतित होते हैं तो क्या करें, आपको बताते हैं। अगर जॉब में इंस्टेबिलिटी आ रही है, प्रॉब्लम आ रही है, तो पीले कलर के कपड़े, कुशन, टॉवल के ऊपर कुछ दिन जॉब की चेयर पर बैठना शुरू करें और साथ-साथ अपने घर में साउथ डायरेक्शन में एक हनुमान जी की फ़ोटो लगाएं जिसमें वो खड़े हों, सीधे खड़े हों और हाथ में गदा हो। ऐसा करने पर आपके अंदर से फियर ख़त्म हो जाता है और ऐसी सिचुएशंस भी डिफ्यूज़ हो जाती हैं। एंटरटेनमेंट की बात बाद में, पहले आपके कल, आपके फ्यूचर की बात। क्या करें आप ताकि आपका कल हो जाए बहुत ही अच्छा, झटपट जानिए अपनी राशि के हिसाब से। मेष राशि के लोग, आप लोग मंदिर में कल के दिन फूल ज़रूर चढ़ाइए। किस्मत साथ दे रही है आपका कल के दिन 55%। वृषभ राशि वाले लोग, अपने मित्रों से सावधान रहें, आंख बंद करके बात ना मानें। लक आपको सपोर्ट कर रहा है कल 59%। मिथुन राशि वाले लोग, गुड़ खाकर घर से निकलिएगा। किस्मत साथ दे रही है आपका 62%। कर्क राशि वाले लोग, दही को ना खाएं कल के दिन। भाग्य साथ दे रहा है आपका कल 65%। सिंह राशि के लोग, सुबह उठते ही सूर्यदेव को प्रणाम जरूर करें। किस्मत साथ दे रही है आपका 67%। कन्या राशि के लोग, अपने इष्ट को याद कीजिए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 71%। तुला राशि के लोग, मिश्री और इलायची खाकर घर से निकलिएगा। भाग्य साथ दे रहा है आपका 74%। वृश्चिक राशि के लोग, गणपति जी की पूजा जरूर करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 69%। धनु राशि के लोग, हनुमान जी की आरती करें। किस्मत साथ दे रही है आपका 79%। मकर राशि के लोग, शिव जी का नाम लीजिए, सब काम बनेंगे। भाग्य साथ दे रहा है आपका 66%। कुंभ राशि के लोग, कल के दिन आप मीठा अवॉइड कीजिएगा, मीठा कम खाइएगा। किस्मत साथ दे रही है आपका 77%। और मीन राशि के लोग, सूर्यदेव को जल चढ़ाइएगा। भाग्य साथ दे रहा है 81%।
चलिए बात करते हैं आज के पांचवें और आखिरी महा उपाय की। क्या आपके किचन में कभी खाने पीने की कमी ना हो, एक काम करें, रात में एक मटकी में थोड़ा सा गाय का घी, तिल का तेल, गेहूं और ज्वार, एक तांबे का पैसा रखकर मटकी का मुंह बंद कर कर किसी अकेली जगह पर इसको गाड़ दीजिए। दूसरे दिन सुबह निकालिए, फिर इन सब चीज़ों को पोटली में बांधकर, मतलब एक छोटी सी बॉटल में बांधकर किचन में किसी कोने में थोड़ा सा रख दीजिए। आपके घर अनाज की किसी भी चीज़ की कभी कमी नहीं होगी, बेसिकली प्रॉस्पेरिटी की कमी नहीं होगी। अब कल की बात कर लेते हैं। सिर्फ तीन दिन बाकी हैं, नवरात्र शुरू होने वाले हैं। इससे पहले पितृपक्ष समाप्त हो रहे हैं, इसीलिए ध्यान रखिएगा। मैं अब हर रोज़ बहुत ज़रूरी जानकारी देने वाली हूँ। रोज़ शो देखते रहिए। अभी चलती हूँ, बाय बाय, टेक केयर।